हेलो, दोस्तो, स्वागता आप सभी का हमारे उनलाइन चैनल अराध्यां अरेयस एकडमी में दोस्तो पूरे भारत वर्ष में जितनी भी प्रतियों की फरीक्षाएं आईजित की जाती है उन सभी प्रतियों की परीक्षाओं के लिए पॉल्टिक ल साइन्स के Topic-Wise Top Important प्रेंट प्रष्णूं की सीरीज इस्टार्ट की गई थी जिसमें अपने 17 टोपिक है वो कम्प्लीट हो चुके हैं आज अपना इसमें 18 नंबर का टोपिक है और दोस्तों टोपिक का नाम है लोग सबा से समंदीत आज मैं आपके लिए टोप प्रेशन लेका है हूँ जो आपकी प्रतियों की प्रिक्षा के लिए अत्यांत महतोपुन है अगर आप यह सो प्रेशन देख लेते हैं तो दोस्तों लोकसभा से समंदित आपका एक भी प्रेशन है वो गलत नहीं होगा और दोस्तों लोकसभा आपको दुबारा पढ़ने की जुरत भी नहीं पड़ेगी तो दोस्तों अरद्यार आपके यूटूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रेशने देखिए इसमें निम्नलिखित में से जनता द्वारा प्रतेक्स रूप से निर्वाचित सदन है तो वो कौन सा है वो है दोस्तों लोक सबा तो इसमें बी नंबर का उप्शन बिलकुल सयुत्तर हो जाएगा देखिए भारतिये संसद का निम्न अत्वा लोक प्र याद रखना है ठीक है आगे देखिए इसमें सेकेंड नंबर प्रेशने भारत में लोक सबा किसका परतिनी दित्व करता है तो ये भारतिये जनता का दोस्तों परतिनी दित्व करता है तो इसमें सी नंबर का उप्शन बिलकुल सयुत्तर हो जाएगा ठीक है आगे इसमें तीन नमबर का प्रेस ने भारतिय सवीधान के किस अनुचेद में लोकसभा के गठन के सम्मंद में प्रावधान किया गया है तो दोस्तों लोकसभा के सम्मंद में गठन का प्रावधान है ये कौन से अनुचेद में किया गया है तो ये अनुचेद दोस्तों 81 और डौनों के अंदर यह प्रावदान किया गया है लोकसभा के गठन का प्रावदान तो इसका राईट आंशर हो जायगा इसमें उप्रयोक्ते दोनों सी नमबर का उप्शन बिलकुल सही Uttar हो जाएगा आगे देखिये इसमें चार नमबर का प्रेस ने मूल सविधान में लोक सबा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी मूल सविधान में लोक सबा के सदस्य संख्या है वो कितनी निर्धारित की गई थी तो वो की गई थी दोस्तो कितनी तो पान सो निर्धारित की गई थी दोस्तो ठीक है 31 सविदान संसोदन उसमें क्या किया कि दोस्तों सदस्य संक्या है वो 545 कर दी गई पलस दो है वो राष्टर पती द्वारा मनोनित ठीक है यह आपको इसमें याद रखना है और वर्तमान में संक्या कितनी है तो 545 है वर्तमान में लोक सबा सदस्य संक्या कितनी है 545 कुल ठीक है और अधिक्तम कितनी हो सकती है लोक सबा सदस्य संक्या अब वर्तमान में तो अधिक्तम दोस्तों 552 हो सकती है ठीक है तो यह आपको चार प्रस्न है यह आपको इसमें याद रखने है ठीक है तो इस प्रस्न का राइट आंसर ए कि 31 सभीधान संसोधन में जो निर्वाचित सदस्य संक्या है वो दोस्तू 545 निर्धारित की गई थी पलस में दो ये मनोनित हैं ठीक है तो टोटल कितने होगा ये 547 तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नमबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखें 6 नमबर का प्रेस ने लोग सभा की अधिक्तम सदस्य संक्या कितनी हो सकती है तो ये दोस्तो 552 हो सकती है सदस्य संक्या कितनी हो सकती है 552 डी नमबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा 552 आगे देखें 7 नमबर का प्रेस ने वर्तमान में लोग सभा के कितने सद राजे की जनता सिदे निर्वाचित करती है तो देखिए वर्तमान में जो सदस्य संख्या है वो 530 पलस 13 पलस 2 یعनि की 545 यानि की यहां पर 530 सदस्यहें वो जनता द्वारा सिदे निर्वाचित किए जाते हैं तो इसमें D number का option बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखिए इसमें वर्तमान में संग सासित छेतरों की जनता लोकसभा में अपने कितने परतिनिदियों को निर्वाचित कर भेजती है समझ में आ गया मैंने अभी आपको बताया था 530 पलस 13 पलस 2 तो वर्तमान में संग सासित छेतरों की जनता लोकसभा में कितने परतिनिदियों को निर्वाचित करके भेजती है तो दोस्तो 13 तेरा सदस्य को निर्वाचित करके भेजती है अधिक्तम कितने भेज सकते हैं तो दोस्तो अधिक्तम 20 बेज सकते हैं यह आपको इसमें याद रखना है जो 552 अधिक्तम संक्या मैंने आपको बताई थी लोकसभा सदस्य की जिसमें 530 राज्य से होगे और 20 है वो संक्साचित छेत्रों से होगे और दो लोकसभा दवारा मनोनित टो टोटल कितने होगे 552 ठीक है और अभी जो वर्तमान में 13 परतिनिदी बेज़े जाते हैं संक्साचित छेत्रों से यह अधिक्तम 20 बेज सकते हैं तब 555 हो जाएगी ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर उप्सन 13 नेक्स् दोस्तो कितने सदस्यों को मनोनित करता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें दो सदस्यों को मनोनित करता है उंगल भारतिये तो इसमें एक ए नंबर का उप्सन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की भावी संख्या कितनी है तो दोस्तों कितनी है तो वो है 545 कितनी है 545 है बी नमबर का उप्शन बिलकुल से उत्तर हो जाएगा 545 आगे देखिए इसमें 11 नमबर का प्रेस ने राश्टरपती द्वारा लोक सबा में उंगल भारतिय समुदाय के दो सदस्यों को किस तहत मनोनित करता है राश्टरपती द्वारा लोक सबा में उंगल भारतिय समुदाय के दो सदस्यों को किस अनुचेद के तहत मनोनित करता है तो दोस्तों कौन से अनुचेद के तहत तो वो है अनुचेद 331 अनुचेद 331 बी नमबर का उप्शन बिलकुल सहीतर हो जाएग आगे देखिए इसमें लोक सबा में ओंगल भारतिय समुदाय में दो सदस्यों को मनोनित करने की सक्ति किसके पास है तो ये तो दोस्तो मनोनित करने की सक्ति तो सिर्फ एक के पास में है वो है भारत के राश्टरपती के पास में बी नमबर ओप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा तेरा नमबर का प्रेशन है लोक सबा में राज्यों को किस आधार पर सीटे आवंटित होती है तो दोस्तो किस आधार पर तो जन संक्या के आधार पर सीटे आवंटित होती है ए नमबर का उप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा जन संक्या के आधार पर आगे देखे, वर्तमान लोक सबा में परतेक राज्ये के लिए इस्तानों का आवंटन आधारित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तो, गुनिसो इगेतर की जनगना पर आधारित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी नंबर का ओप्षन बिल्कुल स आगे देखिए इसमें लोकसबा के निर्वाचन छेत्रों की सीमा निरधारन पहली बार निमनलीकित में से किस सन में किया गया था यानि कि लोकसभा के निर्वाचन शेत्रों का सीमा निरदारन पहली बार निमनलिकित में से किस सन में किया गया था तो दोस्तों कौन सी सन में किया गया था तो गुनी सो बहतर में किया गया था बी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा गुनी सो बहतर आगे दे करना पर आदारित है यह निर्दारन किस वर्स तक यथावत रहेगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन से वर्स तक यथावत रहेगा तो दो हजार सबीस तक यह यथावत रहेगा बाद में इसको बटा गडा सकते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी न आठारा नमबर प्रेशन है लोग सभा के सभी निर्वाचन छेत्र निम्न में से किस परकार के होते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें किस परकार के तो एककल सदसिये निर्वाचन छेत्र है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नमबर क प्रफशन बिल्गुल से उत्तर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए आठारा नमबर प्रेस ने लोग सबा के एक निर्वाचन छेत्रे कम से कम कितनी जनसंक्या का परतिनी दित्व करती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है साथ पॉइंट पांच लाख जनसंक्या का अनुसुचित जाती एवं अनुसुचित जनजातियों के परतिनीदियों के लिए लोग सबा में कितने सुरक्षित निर्वाचन छेत्रों की वेवस्ता की गई है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो 131 निर्वाचन छेत्रों की वेवस्ता की गई है तो इसक ए नमबर का option है वो इसका बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए इसमें 20 नमबर का प्रेस्ट ने लोग सबा के लिए पर्थम आम चुनाव कब हुआ तो ये तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि लोग सबा के लिए पर्थम आम चुनाव है वो 1952 में हुआ था तो इसमें C नमबर का option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा 1952 ठीक है आगे देखिए दोस्तों इसमें 21 नमबर प्रेस्ट ने चेतरपल की द्रेश्टी से देश का सबसे छोटा लोग सबा निर्वाचन चेतर कौन सा है तो वो है दोस्तों लक्सविद्विविपे D नमबर क निमनलिकित में से मतदाता संख्या की द्रेश्टी से देश का सबसे बड़ा लोग सबा निर्वाचन चेतर कौन सा है तो वो है दोस्तों कौन सा आगे देखें कौन सा सवेदानिक संसोदन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से समंदित है तो कौन सा सवेदानिक संसोदन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से समंदित है तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा वो है इसमें सात्वा और 31 साथ्वा और 31 सविधान संसोदन तो आपको यह याद रखना है यह दोनों है यह लोक सभा के सद्द से संक्या बढ़ाने की दोस्तो इसमें बात कही गई है तो इसका right answer हो जाएगा इसमें C नमबर का उप्षन बिल्कुल सहितर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तो इसमें 24 नमबर प्रेस ने लोक सभा में केंदर सासित परदेशों से परतिनिदी चुने जाते हैं तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें परतेक्स निर्वाचन द्वारा चुने जाते हैं परतेक्स निर्वाचन द्वारा तो इसमें A number option सहितर 25 नमबर प्रेस ने है राष्ट्रपती लोक सभा के दोस्त दश्यों को निमन का परतिनिदी चुने के लिए नामित कर सकता है तो वो है दोस्तो एंगलो इंडियन तो इसमें A number option सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें लोक सबा में निमनलिकित में से किस के लिए इस्तान आरक्सित है तो लोक सबा में निमनलिकित में से किस के लिए आरक्सित इस्तान है तो वो है दोस्टो, देखिए अनुसुचित जाती के लिए, अंगल भारती वर्ग के लिए, तो दोस्टो इसका राइत। अंसर हो जाएगा इन में से सभी, डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इनमें से सभी, आगे देखिए लोग सबा का चुनाव बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 25 वर्स आगे देखिए इसमें 28 नमबर प्रेस ने कौन सा राज्य सबसे अधिक परतिनिदी लोक सबा में बेजता है तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें उत्र प्रदेश डी नमबर का ओप्सन बिल्कुल सही उत्तर हो कि बातान दे रखा है तो अपने को बताना है कि दोस्तो इसमें गलट है वो कौन सा है तो देखिए आंपर आंदर प्रदेश और असमडर कितनी है तो आप सभी को पता है दोस्तों यहाँ पे देखिए 25 कितनी है 25 आंदर प्रदेश में ठीक है और असम के अंदर कितनी है तो दोस्तों यह तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों असम के अंदर है वो कितनी है बताएए यहाँ पे जो तेरा संक्या है लेकिन यहां पे कितनी दे रखी है 13 तो इसमें यह सही सुमेलित नहीं है पंजाब के अंदर दोस्तों कितनी 13 है और पसिम बंगाल के अंदर दोस्तों कितनी है 42 ठीक है तो इस प्रैसन का राइट आंसर क्या हो जाएगा बी नंबर का उप्शन क्योंकि यह इसमें सही निदे रखा 13 के स्थान पे 14 आना चाहिए था आगे देखिए किस राज्य का लोग सभा एवं राज्य सभा में परतिनी दित्वा सबसे अधिक है तो सीधा सा है उत्तर प्रदेश ही होगा इसका राइट आंसर तो ए नंबर का उ कुल सही उत्तर हो जाएगा देखिए लोग सहघा में तो 80 सीटे है और राज्य सहब पके अंदर 29 सीटे है वीदान सहब पके अंदर 404 है ठीक है आगे देखिए इसमें 31 नमबर जारकंड 16 से लोग सहजा के सदस्यों की कुल संक्या कितनी है जारकंड 17 तो यहां पर देखिए जारकंड शेतर से 14 सदस्टे हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर नेक्स्ट है निमनलिखित में से राज्यों के किस यूगम को लोग सबा में समान सीटे पराप्त है तो यहां पर देखिए दोस्तो आंदर परदेश और राजस्तान इन दोनों को दोस्तो इसमें बराबर सीटे हैं वो परदान की गई है दस-दस ठीक है याद रखना इसमें तो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है डी नमबर का ओप्शन इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट है आगे देखिए इसमें चोरी 25-25 यहां पर 10-10 तो यहां पर देखिए 25-25 लोगसबा की बात हो रही है राज्यसबा की नहीं हो रही है ठीक है तो लोगसबा में आंदर परदेश और राजस्तान की कितनी कितनी सीटे हैं तो 25-25 सीटे हैं ठीक है तो इसका राइट आंसर इसमें डी नमबर ओप्शन बिल्कुल सही उतर है नेक्स्ट है लोगसबा का परतिनिदित्व है वो सबसे अधिक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है महाराष्टर और पस्सिम बंगाल का बी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट है वर्तमान में किस राज्य का लोक सबा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के ह तो यह महाराष्टर का है तो इसमें बी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा महाराष्टर का आगे देखिए इसमें 35 नमबर प्रेस ने उत्रप्रदेश के बाद सबसे अधिक संसद्य चेतर किस राज्य का है तो यह है दोस्तों किस राज्य का तो यह किटो की कुल संक्या है वो कितनी है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह दोस्तो 40 कितनी है चारीस लोक सबमें सदस्य संक्या कितनी है चालीस भिहार मैं ठीक है राजे सभा में ने नमबर का ओप ग्यारा यानि कि 36 गड़ में लोकसभा शीटों की संक्या कितनी है तो वो है ग्यारा याद रखना तो इसका राइट आंसर इसमें A नंबर उप्शन सर्वी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर नेक्स्ट है निम्न लिखीते चार राज्यों में से किस राज्य से लोकसभा में सबसे कम सदस्य है तो सबसे कम सदस्य लोकसभा में दोस्तो कौन-कौन से में है मिजोरम में है नागालैंड में है लक्सवेद्वीप में है दमनेवदीव में है पुद्दुचेरी में है सिक्किम में है तीक है जिसमें एक-एक सदसे हैं वो बताए मैंने आपे तीक है अब यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो वो है हरियाना तीक है हरियाना के अंदर दोस्तो सब भी सिटे हैं लोकसभा की और बाकी इन सबी के अंदर दोस्तो ज़्यादा सिटे है तीक है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है वी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा यानिकि इन चार राजों में सबसे कम सिटे हैं वो दोस्तो हरियाना की है तीक है तो इसका राइट आंसर इसमें वी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तो इसमें 49 नंबर प्रस्ण है जहां तक लोग सबा में परतिनी दित्व का प्रस्ण है कौन से राजे दूसरे तथा तीसरे पर है यानि कि कौन से राजे दूसरे तथा तीसरे पर है लोग सबा के अंदर तो यहां पर देखिए दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराश्टर और आंदर प्रदेश महाराश्टर और आंदर प्रदेश तो यह इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें A number option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा आगे देखे 40 number question लोग सभा में किस संघ साषित चेतर के सरवादिक परतिनली निर्वाचित होकर आते हैं यहां पर देखे किस संघ साषित चेतर के सरवादिक परतिनली निर्वाचित होकर आते हैं तो इसका right answer हो जाएगा वो है दिल्ली के तो A number option विलकुल सयुत्तर हो जाएगा ठीक है दिल्ली के साथ सदस याते हैं लोकसभा में ठीक है याद रखना आपको आगे देखिए इसमें 41 number प्रेशने संग साचित छेतर दिल्ली कितने परतिनीदी निर्वाचित कर लोकसभा में भेजता है तो दोस्तो साथ सदसे निर्वाचित करके भेजता है तो इसमें B number option सयुतर हो जाएगा आगे देखिए लोकसभा में सरवादिक परतिनीदित्व के आधार पर राज्यों का सही करम है लोकसभा में सरवादिक परतिनीदित्व के आधार पर राज्यों का सही करम कौन सा है तो वो है दोस्तो इसमें देखिए उत्रप्रदेश महराष्टर पस्षिम बंगाल उत्रप्रदेश महराष्टर पस्षिम बंगाल तो इसमें B number option बिल्कुल सयुतर हो जाएग आगे देखें लोकसभा का समानित कारेकाल कितने वर्ष का होता है लोकसभा का समानित कारेकाल है वो कितने वर्ष का होता है तो यह होता है दोस्तो पांच वर्ष का C number option बिल्कुल सयुतर नेक्स्ट है आपातकाल के दोरान संसद लोकसभा का कारेकाल एक बार में कितने समय क लिए बढ़ा सकती है तो दोस्तों एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है बी नमबर का उप्सन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा एक वर्ष के लिए आगे देखे किसी भी दसा में आपातकाल की उद्गोशना परवर्त ने रहने के बाद उप्रियुक्त अवदी कितने समय से आगे बढ़ाई नहीं जा सकती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें 6 माह है तक ठीक है तो इसके इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा डी नमबर का उप्सन से उत्तर नेक्स्ट है लोक सभा में कोरम यानिके गणपूर्ती पूरा करने के लिए कम कम से कम कितने सदस्चियों की जरूरत होती है तो वो ही एक यानि कि कुल सदस्चियों का एक बटा दस भाग है तो इसमें दोस्तों डी नमबर का उप्सन बिलकुन से उत्तर होजाएगा आगे देखिए लोक सभगा का कारेकाल पांच वर्शे अधिक किस अवस्ता में जा सकता है जब राष्टी आपात लागू हो उस समय लोक सबा का कारेकाल है वो पांच वर्षे अधिके बढ़ाया जा सकता है बी नंबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा अड़तालिस नंबर प्रेस्टना इसमें देखे लोक सबा के किसी सदस्य की सदस्यता कितन दिनों तक लगातार अनुपस्तित रहने पर समाप्त हो जाती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कितने रुपेया प्राप्त होता है संसद सदस्यों को परतिमा है वेतन के रूप में कितने रुपेया प्राप्त होता है तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तों कितना रुपेया तो वो है देखिए 45,000 रुपे प्राप्त होता है तो इसका right answer हो जाएगा बड़ाया है तो वो कितना करकर दिया है ठीक है देखिए संषब के सतर में उपश्श्थित रहने और संषदिये समीतियों की बैठक में भाग लेने के लिए संषब को कितना देनिक बता मिलता है तो यह मिलता है दोस्तो कितना? एक हजार तो इसमें डी नमबर का ओप्शन बिल्कुल बिलकुल सहिवत्तर हो जाएगा एक हजार आगे देखे सांद सद को सुचारोरूरूरूरूप से अपना कारेकाल चलाने के लिए पर्ते कमहिने कितना कारेला भथा मिलता है तो ये मिलता है दोस्तो तेबिस अजार रुपए कारिया लबहता मिलता है दी नंबर का उप्शन बिल्कुछ सही उत्र हो जाएगा आगे देखिए लोक सबा सदस से अपना त्याग पत्र किसको देते हैं लोक सबा सदस से अपना त्याग पत्र किसको देते हैं तो ये देगा दोस्तो लोकसभा को लोकसभा देक्स को ठीक है लोकसभा सदस्य से अपना त्याग पत्र किसको देंगे लोकसभा देक्स को तो इसमें C number option से उतर हो जाएगा नेक्स्ट है किस वर्ष से भूत पूर्वे संसत सदस्यों के लिए पेंशन की वेवस्ता लागू की गई तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो गुनि सो चीयतर गुनि सो चीयतर से पूर्वे संसत सदस्यों के लिए पेंशन की वेवस्ता की गई C number का option से उतर हो जाएगा नेक्स्ट है लोकसभा के बैठक की अंतिम तिथी तथा दूसरी बैठक की पर्थम तिथी के बीच कितने समय से अधिक का अंत्राल नहीं होना चीए लोकसभा की यानि कि बैठक की अंतिम तिथी तथा दूसरी बैठक की पर्थम तिथी के बीच में कितने समय से अधिक का अंत्राल नहीं होना चाहिए तो दोस्तों ये अंत्राल है ये 6 माह से अधिक का नहीं होना चाहिए तो इसमें D number option से उतर हो जाएगा आगे देखिए पचपन नंबर प्रेशन है लोकसभा के कम से कम कितने सतर बुलाई जाते हैं तो दोस्तों वो है वर्ष में दो बार सतर बुलाई जाते हैं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D number option से उतर कम से कम दो बार ठीक है आगे देखिए राष्ट्रपती लोकसभा को कारेकाल पूरा करने के पूरवे भंग कर सकता है तो किस की सलापर तो दोस्तों परधान मंतरी की सलापर भंग कर सकता है तो इसमें A number option से उतर हो जाएगा 57 number प्रेसन इसमें देखिए लोकसभा को उसके कारेकाल की समापती के पूरवे भी भंग किया जा सकता है तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राष्ट्रपती द्वारा मंतरी परिश्यद की सलापर राष्ट्रपती द्वारा मंतरी परिश्यद की सलापर सी नंबर का option बिलकुल से उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें अठाव नंबर प्रेसने लोकसभा सदस्ये बनने के लिए योग्यता नहीं है तो कौन सी नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ह देखिए उम्र 30 वर्ष कम से कम नहीं हो तो यहां पर दोस्तों यह गलत दे रखा है 30 वर्ष तो राज्य सभा के लिए है 25 वर्ष है लोकसभा के लिए यहां पर यह गलत दे रखा है तो अपना राइट आंसर इसमें बी नंबर उप्सन हो जाएगा आगे देखिए लोकसभ अध्यक्स है ए नमबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा लोगसभा अध्यक्स है नेक्स्ट नेवनलिकित में से किसे लोगसभा का अभी रख्षक कहा जाता है तो किसे लोगसभा का अभी रख्षक कहा जाता है तो ये कहा जाता है दोस्तो इसमें लोगसभा अद्यक्स को अभी रख सके कहा जाता है तो इसका राइट आंसर डी नमबर ओप्षन हो जाएगा नेक्स्ट लोगसभा के अद्यक्स को कौन चुनता है लोगसभा के अद्यक्स को कौन चुनता है इस्ता ही लोकसभा अध्यक्स प्रोटर्म स्पीकर को कौन न्यूक्त करता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन तो ये राष्ट्रपती न्यूक्त करता है ठीक है तो इसमें A number का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए लोकसभा की बैठक किस परकार समाप्त की जाती है तो लोकसभा की बैठक किस परकार समाप्त की जाती है तो ये की जाती है किस के द्वारा तो देखिए विगटन द्वारा, सत्रावसान द्वारा, इस्तिगन द्वारा यानिकि इन तीनों के द्वारा दोस्तों लोक सभा की बैठक है वो समापते की जाती है तो इसका right answer हो जाएगा इन में से सभी द्वारा 64 नमबर प्रेसन है इसमें देखिए लोक सभा का विगटन कौन कर सकता है तो लोक सभा का विगटन है वो कौन कर सकता है तो वो राश्टर पती कर सकता है ए नमबर का option बिल्कुल सही उतर हो जाएगा राश्टर पती आगे देखिए सामानेते 5 वर्स की समापती से पहले लोक स सकता है तो इसका right answer हो जाएगा किसके द्वारा विगटित किया जा सकता है तो परदान मंतरी के संस्तुती से राष्टरपती द्वारा ये विगटित किया जा सकता है तो इसमें C द्वारा पारित अधिनियम से ये बढ़ाई जा सकती है तो A नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए राज्य सबा और लोग सबा की समान सकतियां किस छेतर में है तो इसका right answer हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें सविदान संसुदन करने के विशे में तो इसमें B नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए लोग सबा का नेता कौन होता है तो देखिए लोग सबा का नेता है वो कौन होता है तो ये होता है दोस्तों लोग सबा अध्यक्स क्या सही है नहीं लोग लोगसबा का नेता होता है परदान मंतरी तो इसमें B नमबर उप्शन बिलकुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें 69 नमबर प्रैस ने लोगसबा चुनाओ में कोई परत्यासी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त नह हो सके लोगसबा चुनाओ में कोई नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए इसमें सत्तर नमबर प्रेस्ट ने कोई वित्य बिल प्रस्तावित हो सकता है कोई वित्य बिल प्रस्तावित हो सकता है तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें केवल लोक सबा में वित्य बिल केवल लोग सबा में ही प्रारब किये जा सकते हैं तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें with विद्धेक के तो इसमें C number का option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा with विद्धेक आगे देखे किसी विशेश दिन लोग सबा में अधिकतम कितने तारांकित प्रेशन पुछे जा सकते हैं तो कितने तारांकित प्रेशन है वो दोस्तो पुछे जा सकते हैं ये अपने को इसमें बताना है तो इसका right answer क्या हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें 20 तारांकित द्रश्टी से सबसे बड़ा संसदी निर्वाचन छेतर कुन सा है तो भारत में छेतरपल की द्रश्टी से सबसे बड़ा संसदी निर्वाचन छेतर कुन सा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें लदाक जम्मु कस्मीर यह नंबर का ओप्शन बिलकुल सही उत् जम्मु कस्मीर नेक्स्ट है लोग सबाव राजे सबाव की सक्तियां समान है तो किसके छितर में समान है तो दोस्तों देखिए राष्टरपती के निर्वाचन के समंद में राष्टरपती के विरुद महावयोग के समंद में दोस्तों लोग सबाव राजे सबाव की सक्तियां समान है तो इसका राइट आंसर वप्रौक्ट सभी, D-Nmera Option, बिल्कुल सहुतर, नेक्सट ए, एविष्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है, तो एविष्वास प्रस्ताव है ये दोस्तो लौक सभा में लाया जाता है, तो इसमें A number option से उत्तर नेक्स्ट है लोग सबा में अनुसुचित जाती एवं अनुसुचित जन जाती के लिए सीटो का आरक्षन सविदान के किस अनुचेद में उपबंदित है सविदान में अनुसुचित जाती एवं अनुसुचित जन जातीयों के लिए सीटो का आरक्षन सविदान के किस अनुचेद में उपबंदित है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें अनुचेद 330 में सी नंबर का ओप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अनुचेद 330 में आगे देखिए निम्न लिकित में से कौन सा राजे लोक सबा में अनुचेद जनजातियों के सरवादिक परतिनिदी तो निर्वाचित करता है तो वो कौन सा राजे करता है तो यह करता है दोस्तो इसमें मद्द परदेश सी नंबर का ओप्षन सही उत्तर हो जाएगा next निमनांकित राज्यों में से किसमे अनुसूचित जंजातियों के लिए लोगसभा में इस्तान आरक्सित नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें केरल तथा तमिनलाडू, करनाटक तथा केरल, तमिनलाडू तथा करनाटक तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी में D नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए 79 नंबर प्रेशन है, किस राज्य में लोक सभा में अनुसुचित जाती एवं अनुसुचित जन जातीयों के लिए आरक्शन नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है इसमें, देखिए अरोनाचल परदेश, जम्मू कस्मीर, गोवा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इन में से सभी के लिए आरक्शन नहीं है, तो इसका राइट आंसर इसमें, डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सहीवतर हो जाएगा आगे देखिए, देश का वह संसदिय निर्वाचन छेतर कौन सा है, जिसकी सीमाएं नो संसदिय निर्वाचन छेतरों को इसपर्ष करती है, तो वो कौन सी है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है नागोर, राजस्तान ठीक है, जिसकी सीमाएं नो संसदिय निर्वाचन छेतरों से इसपर्ष करती है, तो वो है दोस्तों इसमें नागोर, राजस्तान, वो ती अच्छा प्रस्ता है, दी नमबर का उप्शन बिलकुर से उतर हो जाएगा नेक्स्ट है, किसे लोक सबा में निर्वाचित महिला संसदो की संक्या सबसे कम थी, तो सबसे कम है, वो दोस्तों कौन सी लोक सबा में थी, तो ये थी दोस्तों छटी लोक सबा में सबसे कम महिला संसदो की संक्या सबसे अधिक थी, तो सबसे अधिक थी, वो कौन सी लोक तो वो कितनी है तो वो है दोस्तों इसमें कितनी 50 तो इसमें डी नमबर का ओप्शन बिलकुल सेःतर हो जाएगा लोकसबा का कोई सदस्य सदन का सदस्य बेने रहने से निरहित नहीं हो जाता यदि वह सदस्य जिस राजनितिक डल से सदन में निर्वाचित हुआ था उससे निश्कासित कर दिया गया हूँ ठीक है तो इसका बी नमबर उप्शन बिल्कुल से इतर हो जाएगा पिच्चासि नमबर प्रेशन है पर्थम लोकसबा की बैठक कब हुई थी तो पर्थम लोकसबा की बैठक हुई थी दोस्तो कब तो यह हुई थी 13 मई 1952 को बी नमबर का उप्शन बिल्कुल से इतर हो जाएगा मंतरी परिशद किसके प्रसाद परियंत कारे करती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो किसके तो वो है लोकसबा के तो इसमें बी नमबर का उप्शन बिल्कुल से इतर हो जाएगा नेक्स्ट है लोकसबा किस परकार मंतरी परिशद के उत्तर दाइत्व को वेवारिक रूप परदान करती है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तो देखिए मंतरी परिशद के विरुद एविश्वास का प्रस्ताव पारित कर ठीक है दूसरा है मंतरी परिशद के किसी सदस्य द्वारा प्रस्तोत किसी प्रस्ताव या विधे को एश्विकार कर तीसरा है मंतरी परिशद के किसी मंतरी द्वारा पेश की गई धन की मांग को एश्विकार कर तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरवक्त सभी डी आचन छेतर है निम्न में से किस वरग के लिए नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें पिछड़ा वरग तो इसमें C नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर बारत के सविदान में निर्दारित किये गए अनुसार लोग सबा में सदस्यों की संक्या अधिक्तम हो सकती है तो लोग सबा में सदस्यों की संक्या अधिक्तम हो सकती है कितनी तो पांसो बावन C नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा पांसो बावन आगे देख निमनलिकित में से कौन सा एक लोग सबा का सरवादिक बड़ा छेतर पल के अनुसार निर्वाचन छेतर है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें लदाख बी नंबर उप्शन बिल्कुल सेउतर आगे देखे एकराणवा नंबर प्रेस ने लोग सबा में राज्यों को किस आधार पर सीटे आवंटित होती है तो किस आधार पर सीटे आवंटित होती है तो दोस्तो जनसंक्या के आधार पर सीटे आवंटित होती है ए नंबर उप्शन सेउतर नेक्स्ट है भारत के राष्टर पती की अनुसंसा पर लोग सबा को भंग कर सकते हैं तो दोस्तों वो है भारत के राष्टर पती मंत्री परिश्द की अनुसंसा पर लोग सबा को भंग कर सकते हैं तो मंत्री परिश्द इसका राइट आंसर डी नमबर उप्शन नेक्स्ट है संसद का चुनाव लड़ने के लिए परतियाशी की नियूनतम आयू कितनी होनी चीए तो दोस्तों वो है 25 वर्ष होनी चीए नियूनतम आयू सी नमबर उप्शन विल्कुल से उतर हो जाएगा आगे देखे संसद के दोनों सदनों की सयुक्त बैठक को बेजा गया विद्हक का पारित होना होता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उपस्तित सदस्यों के सादारन बहुमत से तो इसमें ए नमबर उ राइट आंसर हो जाएगा वो है जब सदन में अतीम है तो अपूर्ण मामलों पर विचार होता है सी नमबर का उप्सन बिल्कुल से उतर होता है ठीक है आगे आगे देखिए, लोक सबा का सत्र एक वर्ष में नियूनतम कितनी बार बुलाया जाता है, तो एक वर्ष में नियूनतम बार दो बार बुलाया जाता है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें, ए नमबर उप्सन सही उतर, नेक्स्ट है, एक बल लोक सबा में विपक्सी डल होने का दावा करता है यानि एक दल एक दल लोक सबा में विपक्सी दल होने का दावा करता है उसके पास नियूनतम कितने सांसद लोक सबा में होने चाहिए तो कितने सदस्य लोक सबा में होने सदास्यों कि अधिक्तम संक्या कितनी है, तो दोस्तों कितनी है तो वो है 543 ठीक है 543 और दो है वो राष्ट्रपती मनोनित करता है, टोटल 545 हो गई है, तो इसमें c नमबर उप्षन सही उतर हो जाएगा, next है नेक्स्ट है, भारतिय संसद में सामिल है उसे प्राइसर हो जाएगा इसमें 3 कर लेना लोकसभा, राजय सबा और राष्ट्रपती, ठीक है? C-nambar option सयुतर Next भारतिय सवाइन के अनुसारदन समन्दि विदेख सरो परतम भारतिय सवाइन के अनुसारदन समन्दि विदेख सरो परतम लोक सवा में प्रस्थाइब किया जाता है तो इसमें D-nambar option बिलकुल सयुतर हो जाएगा तो दोस्तों ये मैंने आज आपको लोग सबास से समद्दित टोप सो प्रेस्न हैं वो कम्प्लीट करवा दिये हैं तो दोस्तों अगर आपने पिछली सत्रे कलासें अगर नहीं देखिये तो उनको जरूर देख लें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जय हिन जय भारत